Jitan Ram Manjhi जी का, वो कभी नहीं कह रहे हैं कि हम शराब बंदी के खिलाफ हैं। वो कभी नहीं कह रहे हैं कि शराब पियो।
हम्म।
जिस व्यक्ति के बारे में जनता दल यूनाइटेड टिप्पणी कर रहे हैं, जो टिप्पणी करने वाले हैं अपने गिरेबान में झाँक के देख लें। आज शराबबंदी है क्या? जब हर जगह वो मुहैया किया जा रहा है, घर घर में जब ऑर्डर पर चला रहा है, एक फ़ोन कॉल पर चला रहा है, हमारे बच्चे उसको डिलीवरी करने में लगे हुए हैं।
हम्म।
आप देखेंगे, अब आपके पुलिस तंत्र है वो पी कर करके कहीं पर ड्रामा कर रहा है।
नमस्कार, आप livecities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, 2024 लोकसभा चुनाव से पहले सियासी गलियारों में जो हलचल है उससे लगातार हम आपको अवगत करा रहे हैं। बिहार में शराबबंदी को लेकर के जहां एक तरफ सवाल खड़े हो रहे हैं, वहीं दूसरे तरफ रोजगार की बातें और बीते दिनों जिस तरीके से एनडीए गठबंधन को लेकर के बातें सामने निकल कर आई, पशुपति कुमार पारस ने चिराग पासवान पर ही आरोप लगा दिया। हम तमाम ये सवाल लेंगे। Santosh Suman जी हैं, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा सेकुलर के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, बड़ी जिम्मेदारी लेकर चल रहे हैं, चुनाव भी नज़दीक है, पार्टी को मजबूत भी कर रहे हैं। सबसे पहला सवाल तो हम रोज़गार को लेकर ही लेंगे। बीपीएससी शिक्षक बहाली को को लेकर के आज परीक्षा हो रही है, बीएड के छात्र काफ़ी संख्या में इस परीक्षा में बैठे हैं, मगर क्या सरकारी नौकरी बिहार सरकार दे पाएगी? एक सवाल बीएड के छात्रों के जहन में घूम रहा है, क्या उन्हें नौकरी मिलेगी?
देखिए, ये सरकार खास करके जब से महागठबंधन की सरकार बनी है और पहले से जो तेजस्वी यादव जी हैं बोल रहे हैं कि हम पहले कैबिनेट में दस लाख लोगों को नौकरी देंगे, तो कैबिनेट तो कितना कैबिनेट गुजर गया और आज तक कुछ हुआ नहीं, और वही पुरानी चीज़ों को नए तरीके से करके कह रहे हैं कि हम नौकरी दे रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
मान लीजिए कि कोई पहले से है उसको कागज़ दे दे रहे हैं, तो ये सरकार सिर्फ एक तरह से समझिए कि वादे, झूठे वादे करती है, बड़ी बड़ी बातें करती है, लेकिन धरातल पर कुछ है नहीं।
हम्म। हम्म।
उसी तरह से जो अभ्यर्थी बेचारे आज के हमारे जो युवा हैं, देश के कर्णधार हैं, राज्य की तरक्की उनके ऊपर जिम्मे पर है और शिक्षक जैसा एक पवित्र पद है और शिक्षा, गुरु शिक्षा का जो शिक्षक का जो अथी होता है, उसको साथ भी खिलवाड़ इन लोग कर रहे हैं।
हम्म। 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 मांझी ने शराबबंदी पर एक बयान दिया, जिसके बाद कई सवाल उठ रहे हैं। अब सवाल यह है कि जेडीयू के तमाम नेता कह रहे हैं कि Jitan Ram Manjhi शराबबंदी कानून को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, तो क्या वो आ, अपने परिवार के लोगों को शराब पिलाएंगे, उसके बाद फिर विचार विमर्श किया जाएगा। इस बयान को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, जहाँ तक बात है Jitan Ram Manjhi जी का, वो कभी नहीं कह रहे हैं कि हम शराब बंदी के खिलाफ हैं। वो कभी नहीं कह रहे हैं कि शराब पियो।
हम्म।
जिस व्यक्ति के बारे में जनता दल यूनाइटेड टिप्पणी कर रहे हैं, जो टिप्पणी करने वाले हैं अपने गिरेबान में झाँक के देख लें।
हम्म।
Jitan Ram Manjhi आज तक अपने जीवन में शराब के एक बूंद भी नहीं पिया है।
हम्म।
शराब पीने का क्या उसका कुप्रभाव होता है, बस नहीं पीने का क्या उसका फ़ायदा होता है, इसका हम लोग जीवंत उदाहरण हैं।
हम्म।
हमारे समाज, जिस समाज से हम आते हैं, जिस कास्ट से हम आते हैं, वो कास्ट में एक तरह से महामारी की तरह है। हम लोग कभी इसका समर्थन नहीं करेंगे, वो भी समर्थन नहीं करेंगे। वो कह रहे हैं कि इसकी समीक्षी समीक्षा होनी चाहिए और ऐसे कानून को हटना चाहिए, काला कानून जिसको कहते हैं। अब अब एक चीज़ देखिए, उन्होंने कहा कि शराबबंदी आप कह रहे हैं, शराबबंदी का हमने समर्थन किया था, हमें उस शराबबंदी का समर्थन नहीं किया था। आज शराबबंदी है क्या? जब हर जगह वो मुहैया किया जा रहा है, घर घर में जब ऑर्डर पर चला रहा है, एक फ़ोन कॉल पर चला रहा है, हमारे बच्चे उसको डिलीवरी करने में लगे हुए हैं। आप देखेंगे, अब आपके पुलिस तंत्र है वो पी कर करके कहीं पर ड्रामा कर रहा है, कहीं पर कोई और भी लोग है, आए दिन लोग की मृत्यु हो रही है, तो शराबबंदी है कहाँ? इस शराबबंदी की थोड़े हम लोगों ने समर्थन किया था, इसकी कल्पना हम थोड़े करते हैं। तो खाली कहने के लिए कागज़ों पर शराबबंदी है और धरातल पर कुछ भी नहीं है, ऐसे कानून के हम खिलाफ करते हैं। ऐसा कानून जो उन्होंने बोला कि जब हमारी सरकार आएगी, जब हम जिस समर्थन सरकार का आए, तो ऐसा कानून को हम हटा देंगे।
तो किस किस तरह के कानून की कल्पना करते हैं Jitan Ram Manjhi जी, Santosh Suman जी?
हम तो चाहते हैं कि लोगों को रोज़गार मिले, हम चाहते हैं लोगों, जो गरीब लोग हैं इस लत से छुटकारा पाए, आगे बढ़े, क्योंकि जिस तरह से हमारे के यहाँ इसमें लोग इन्वॉल्व हो गए हैं, माइग्रेट कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहे हैं, सम्मान और इज्जत के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, तो ऐसे चीज़ों से तो लोगों को छुटकारा मिलना चाहिए। हम चाहते हैं कि ऐसा कानून बने जहाँ पर लोगों को जागरूक किया जाए, जन जागरूक किया जाए, जो लोग इस तरह के कामों में इन्वॉल्व हैं उनका एक रिहेबिलिटेशन पैकेज तैयार किया जाए और पुलिस के द्वारा नाहक परेशान नहीं किया जाए। जो लोग इस तरह के काम में लिप्त हैं उनको दंडित किया जाए, ना कि उनके बगल आस पड़ोस वाला को भी पकड़ के लेके चला जाया जाए। इस तरह का कानून नहीं होना चाहिए। हम चाहते हैं कि अगर आप शराबबंदी किए हैं तो बॉर्डर से कैसे इंटर कर जा रहा है शराब, तो उस पर रोक लगाया जाए।
हम्म।
गलत शराब क्यों बन रहा है जो लोग मर रहे हैं? हम लोग चाहते हैं कि अगर आप शराबबंदी किए हैं तो शराबबंदी पूर्णतः लागू होनी चाहिए, जहाँ पर लोग को बिहार में अगर ड्राई स्टेट है, कुछ नहीं है तो कोई नहीं, किसी को नहीं मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ सब, सबके सब लोग शराब के सेवन जो पहले से पी रहे थे उससे ज़्यादा लत बढ़ गया। इसका कुप्रभाव क्या हुआ, साइड इफेक्ट क्या हुआ कि हमारे जो युवा हैं, जो आजकल दूसरे तरह के जो वैकल्पिक लत है, जैसे स्मैक है, चरस है, गांजा है, आप स्टेशन के पास जाके देखिए, कहीं भी देखिए, उसकी बढ़ोतरी हो गई। तो ऐसा कानून बनाने से क्या फ़ायदा जहाँ पर आप रोक भी नहीं पा रहे हैं और एक दूसरे बुरे लत का बढ़ावा दे रहे हैं। तो इस तरह की चीज़ों को रुकना चाहिए और आप ये रोक सकते हैं। रिहेबिलिटेशन प्रोग्राम लगाइए, जन जागरूकता कार्यक्रम चलाइए, उनको पैकेज दे करके उनको इससे लत छुड़ाइए। और जो चेन है, जो पीछे से फाइनेंस कर रहा है, जो पर्दे के पीछे रह रहा है, जिसको संरक्षण प्राप्त है सरकार का, उस संरक्षण खत्म कीजिए, निश्चित तौर पर इसमें सुधार हो जाएगा। और मेरा मानना है कि अगर सरकार के अंदर कमिटमेंट हो, एक दिन में शराब बंद हो जाएगा। पूरे पुलिस हर थाने को, हर चौकीदार को पता है कि कौन गांव में, कौन कस्बा में शराब का अवैध धंधा किया जा रहा है, और सबको पता होने के बावजूद क्यों नहीं बंद हो रहा है? तो सरकार की इच्छा शक्ति नहीं है, सिर्फ सरकार दिखावा करती है। बड़े बड़े लोगों को लिए आज तक क्या हुआ, वही बात, एम्बुलेंस में शराब जा रहा है, पुलिस गाड़ियों में देख रहे हैं कि शराब, जब एक एक जगह हम देख रहे थे आप ही लोग के माध्यम से कि कहीं पर एक्सीडेंट हो गया, पुलिस बाइक को मार दी, जब लोग उसको घेरे तो उसमें शराब निकला तो बोलता है हम पकड़ के ला रहे हैं कहीं से। तो इस तरह का जो चेन बनाए हुए हैं, उन्हीं का तंत्र चेन बनाए हुए, उन्हीं का तंत्र बेच रहा है, कैसे बंद होगा? इसकी हम लोग विरोध करते हैं और ऐसे चीज़ों से हम छुटकारा पाना चाहते हैं।
तो आपने सुना Santosh Suman जी को स्पष्ट रूप से तमाम सवालों का बेबाकी से अपने राय रख रहे थे। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।